Welcome to easyscience. आज हम शुरू करेंगे topic from fibres to wool. मतलब fiber, wool का fiber हमें कैसे मिलता है, कहाँ से मिलता है और fiber से wool बनने तक के प्रोसेस को हम इस topic में डिस्कस करेंगे। तो इसके लिए इंडिया में कई जगहों पर अलग-अलग इंडिया के पार्ट में शीप की रेयरिंग होती है और इंडिया में ही कई अलग-अलग तरीके के wool की क्वालिटी मिलती है। शीप के हेयर से हमें wool का fiber मिलता है, बट शीप में दो तरीके के हेयर्स ग्रो होते हैं। एक ऐसे होते हैं जो कोरस हेयर होते हैं और दूसरे वाले हेयर जो होते हैं वो बहुत ही फाइन होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, जिनसे हमें wool का fiber मिलता है। ये वाले हेयर्स स्किन के बहुत क्लोज होते हैं, जो स्किन के पास वाले हेयर्स होते हैं वही फाइन और सॉफ्ट होते हैं और उनसे हमें wool का fiber मिलता है। तो जो अच्छी क्वालिटी के शीप्स होते हैं उनमें ये फाइन अंडर हेयर ज़्यादा ग्रो करते हैं, इसीलिए उन शीप्स को अच्छी क्वालिटी का शीप कहते हैं, क्योंकि ये ज़्यादा ग्रो होंगे, ज़्यादा wool का fiber मिलेगा और wool का प्रोडक्शन ज़्यादा होगा। तो इसलिए इनकी ब्रीडिंग से पहले ऐसे अच्छी क्वालिटी वाले शीप को सेलेक्ट किया जाता है, क्योंकि अगर पेरेंट शीप में ये क्वालिटी होगी तो ऑटोमेटिकली उनके ऑफस्प्रिंग में भी यही क्वालिटी होगी। तो ब्रीडिंग के लिए उन्हें सेलेक्ट किया जाता है, इसलिए इस प्रोसेस को selectively bred कहते हैं। Their parents are specially chosen to give birth to sheep which have only soft under hair, ठीक है, इन लार्ज क्वांटिटीज, जिनमें सिर्फ सॉफ्ट अंडर हेयर होता है और वो भी लार्ज क्वांटिटीज में होता है, उनको चूज किया जाता है। This process of selecting parents for obtaining special characters in their offspring is known as selective breeding. इसीलिए इसे सेलेक्टिव ब्रीडिंग कहते हैं, क्योंकि उनके ऑफस्प्रिंग में भी ये वाले कैरेक्टर ट्रांसफर होंगे, उनके जो ऑफस्प्रिंग होंगे वो भी अच्छी क्वालिटी के होंगे। तो इस तरीके से इनकी ब्रीदिंग selectively ब्रीदिंग के प्रोसेस से की जाती है। अब हम पढ़ेंगे कि wool के जो fiber हमें मिल जाते हैं उससे फिर wool बनाया कैसे जाता है, थ्रेड कैसे बनता है। इसके कई स्टेप होते हैं। सबसे पहले तो जब शीप के ग्रो हो जाते हैं हेयर्स अच्छे से तो उनकी फिर शेविंग होती है, और ये होता है समर सीजन में, क्योंकि समर का सीजन हॉट होता है, गर्मी होती है, तो जो शीप है वो विदाउट हेयर आराम से सरवाइव कर पाते हैं और जब तक विंटर आता है तब तक उनके हेयर्स वापस से ग्रो कर जाते हैं। और जब शेविंग की जाती है तो उस समय क्या होता है, जो स्किन की ऊपर वाली जो पतली थिन लेयर होती है वो भी हेयर के साथ साथ शेव हो जाती है, मगर इससे शीप को कोई भी किसी भी तरीके का हर्ट नहीं होता है, पेन नहीं होता है। ये बिल्कुल उस तरीके से जैसे आपने देखा होगा बार्बर शॉप में शेविंग कराते हुए या कभी जब आप हेयर कट कराते हैं ना, तो उसी तरीके से इनकी भी शेविंग होती है। और जो ऊपर की लेयर निकलती है स्किन की वो होती है डेड, तो इसलिए शीप को कोई प्रॉब्लम नहीं होती, कोई पेन नहीं होता है। तो इस प्रोसेस को जिसमें कि फर की शेविंग होती है उसे कहते हैं शेयरिंग, और ये फर्स्ट स्टेप होता है। उसके बाद नेक्स्ट आता है स्काउरिंग। इसमें क्या होता है, हेयर जो जिनकी शेविंग हो गई है उनको बड़े-बड़े टैंक में डाल करके वॉश किया जाता है, क्योंकि किसी भी तरीके का जो डस्ट होता है, कोई भी डर्ट होता है हेयर में, तो वो अच्छे से रिमूव हो जाता है और हेयर्स क्लीन हो जाते हैं। तो इस प्रोसेस को स्काउरिंग कहते हैं। स्कॉरिंग के बाद ये सारे हेयर्स जो होते हैं, फर होते हैं, इनको फैक्ट्री में भेज दिया जाता है। और फैक्ट्री में यहाँ पर सॉर्टिंग होती है। सॉर्टिंग का मतलब अलग-अलग टेक्सचर वाले, साइज वाले, बनावट वाली चीज़ों को सेपरेट करना। तो यहाँ हेयर्स के साथ भी यही होता है, जिनका हेयर, जिन हेयर का टेक्सचर डिफरेंट होता है उन सबको सेपरेट किया जाता है। और सॉर्टिंग के बाद नेक्स्ट स्टेप आता है क्लीनिंग ऑफ बर्स। तो बर्स क्या है पहले ये समझ लेते हैं। आपने देखा होगा आपके स्वेटर्स पे या वुलेंस पे छोटे-छोटे से दाने निकल आते हैं, स्वेटर के जो fiber होते हैं। तो इसी तरीके से जब ये प्रोसेस होती है उस समय फाइबर्स के छोटे-छोटे बॉल्स निकल आते हैं। हमारे जो स्वेटर्स में होते हैं वो बॉल्स तो बहुत ही छोटे होते हैं, मगर इस समय जो इस fiber से, वुलन fiber से जो फ्लफी बॉल निकलते हैं वो उनसे कहीं बड़े होते हैं और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होते हैं। तो इन्हीं फ्लफी बॉल्स को, जो fiber के बॉल्स होते हैं, उनको कहते हैं बर। ठीक है, तो इन बर्स की क्लीनिंग होती है। इनको क्या करते हैं, सबसे पहले तो इनको हेयर से सेपरेट कर लिया जाता है इन बर्स को, ठीक है। और सेपरेट करने के बाद वापस से इन्हें वॉश किया जाता है। जो हमने सेकेंड स्टेप में किया था स्कॉरिंग, वो अगेन ये फिर बर्ड्स को फिर से वैसे ही वॉश करते हैं और फिर ड्राई करते हैं। और वॉश और ड्राई करने के बाद जब ये अच्छे से क्लीन हो जाते हैं, सूख जाते हैं, तो इनकी, इनको डाई किया जाता है। डाइंग में क्या होता है कि fiber को अपने किसी भी, आप अपने अकॉर्डिंग किसी भी कलर में इनको डाई किया जा सकता है, कोई भी कलर इनको दिया जा सकता है, क्योंकि जो नेचुरली मिलते हैं शीप से या गोट से वो ब्लैक, ब्राउन या वाइट ही होते हैं। तो इनके डाई करने के बाद इनकी रोलिंग की प्रोसेस होती है। रोलिंग में क्या होता है, fiber को स्ट्रेटन किया जाता है, सीधा किया जाता है, कॉम किया जाता है और फिर इनका रोल किया जाता है, इनके जो यार्न होते हैं उनका रोल बनाया जाता है। तो जो fiber होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, कुछ तो होते हैं लंबे और कुछ जो होते हैं वो छोटे होते हैं। तो जो लंबे वाले fiber होते हैं उनका वूल बनता है, जिससे कि नीटिंग होती है और फिर उससे स्वेटर बनाया जाता है। आपने देखा होगा स्वेटर्स जिनसे बनते हैं वो वूल, वो लॉन्गर fiber से बने होते हैं। और जो छोटे वाले fiber होते हैं उनकी बुनाई होती है, जैसे कि वुलन कपड़े होते हैं या शॉल वगैरह, तो उसके लिए शॉर्टर वाले fiber को यूज करते हैं।